हरिओम।
फेस्टिवल शुरू होते ही हमारे घरों में मालपुआ बनने लगते हैं। हर घर में अलग अलग तरह के मालपुआ बनते हैं। आज मैं आपके साथ एकदम सही नाप और एकदम परफेक्ट पूरी जैसे पतले और गुलाब जामुन जैसे रसीले मालपुआ की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे देखकर आप तुरंत बनाओगे और परफेक्ट नाप से बनाओगे तो आपके भी मालपुआ एकदम ही परफेक्ट बनेंगे। मैंने यहाँ पर घर की ही एक कटोरी भरकर सूजी ले ली है। सूजी चाहे मोटी हो या फिर बारीक हो, इसे हम छोटे वाले मिक्सर जार में ले लेंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पर सौंफ ले लिया है। सौंफ से इसमें बहुत अच्छा स्वाद आता है। आधी छोटी चम्मच मैंने इलायची के दाने लिए हैं। ऊपर का जो हरा हिस्सा होता है उसे हटा दिया है। इसे हम मिक्सर में अच्छे से पीस लेंगे ताकि हमारी सौंफ और इलायची के दाने हैं इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसी के साथ मैंने वही कटोरी के नाप से आधा कटोरी के आसपास इसमें खड़ी शक्कर को दरदरा कूट के ऐड किया है और इसे भी मिक्सर में एक बार चला लिया है। ये पाउडर को मैंने एक मिक्सिंग बाउल में ले लिया है। साथ में वही कटोरी के नाप से एक कटोरी भरकर मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है। दो बड़े चम्मच के जितनी घर की ताज़ी मलाई ले ली है। आपके पास मावा हो तो आप इसमें आधा कटोरी के जितना मावा भी मिला सकते हो। और दो कटोरी भरकर मैंने यहाँ पर हल्का गुनगुना दूध इसमें मिक्स कर दिया है। देखिए, जो कटोरी के नाप से हमने सारी चीज़ें ली है ना, उसी कटोरी के नाप से पूरा मेजरमेंट फॉलो करेंगे तो हमारे मालपुआ एकदम परफेक्ट बनते हैं। अब ये सारी सामग्री को अच्छे से मिला लेना है, कोई गांठें या लम्प्स ना रह जाए उस बात का हमें खास ख्याल रखना है। अच्छे से मिक्स करके हमें इसको कम से कम आधे घंटे के लिए रेस्ट करने रख देना है ताकि सूजी और आटा अच्छे से फूल जाए। एक साइड मैंने एक कटोरी भरकर दरदरी कुटी हुई खड़ी शक्कर ली है, साथ में एक कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा उतना मैंने पानी लिया है। अगर आप नॉर्मल चीनी लेते हो तो सेम नाप से चीनी और सेम नाप से पानी ले सकते हो। हमें यहाँ पर एक या दो तार की चाशनी तैयार नहीं करनी है, सिर्फ शुगर सिरप ही तैयार करना है। साथ ही में मैंने यहाँ पर कुछ धागे केसर के मिला दिए ताकि इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है और स्वाद भी इसका अच्छा आता है। तो आपके पास हो तो आप भी इसमें ज़रूर से मिला दीजिएगा। देखिए एकदम चिपचिपा शुगर सिरप हमारा तैयार हो चुका है। तो इसे भी मैंने साइड में रख दिया है और एकदम छोटी सी कढ़ाई में मैंने घी गरम करने के लिए रख दिया है। आप चाहे तो यहाँ पर मालपुआ को तेल में भी डीप फ्राई कर सकते हो और मीठा बनाए और अगर घी में ना बनाए तो अच्छा नहीं लगता है। यहाँ पर देखिए हमारे ये बैटर ने भी अच्छे से रेस्ट करके फूल चुका है। तो इसके अंदर थोड़ा सा मैंने फिर से पानी मिला दिया है। तो जो कटोरी से मैंने दूध और आटा लिया था वही कटोरी के नाप से एक कटोरी में से थोड़ा सा बच जाए उतना इसमें पानी मैंने मिलाया है। एकदम अच्छे से मिला लेंगे। दो से तीन मिनट तक अच्छे से फेंट लेना है ताकि एकदम जैसे इडली डोसा का बैटर होना ऐसा हमारा ये बैटर बन जाए। तो ये देखिए एक कटोरी से थोड़ा सा पानी बच गया, उतना मैंने पानी बचा लिया है। घी भी हमारा गर्म है। तो गर्मा गर्म घी में हम एक धार की तरह ये मालपुआ का बैटर डालते जाएंगे। आप वीडियो में देख सकते हो कि मैं इसे आजू बाजू में नहीं फैला रही हूँ, बीचों बीच डाल रही हूँ। थोड़ा सा पक जाने के बाद ऊपर से चमचे की मदद से हम घी इसके ऊपर ही डाल देंगे और दूसरी साइड भी पलट कर हम घी में इसे अच्छे से सुनहरी कलर आने तक तल लेंगे। आप देख सकते हो कि ये बलून की तरह फूलते जा रहा है मेरा मालपुआ। आप भी एकदम परफेक्ट नाप से बनाओगे तो आपके भी मालपुआ पूरी की तरह पतले, बलून की तरह फूले फूले और गुलाब जामुन की तरह रसीले बन जाएंगे। यहाँ पर देखिए हमारा ये जो है मालपुआ एकदम तल के तैयार है। आप इसे इसी तरह से भी खा सकते हो क्योंकि हमने इसके अंदर भी खड़ी शक्कर मिलाई है, पर इसे मैं फिर से थोड़ा सा शुगर सिरप में भी मिक्स करते जा रही हूँ। यहाँ पर 20-25 सेकंड के लिए हम शुगर सिरप में इसे उलट पुलट करके रख देंगे ताकि ऊपर से भी अच्छे से इसमें शुगर सिरप कोट हो जाए। एकदम परफेक्टली हमारा ये मालपुआ तैयार है। आप इस तरह से उलट पुलट करके इसे दूसरी प्लेट में निकाल कर रख सकते हो। सेम बैच में आपको दूसरा तलते हुए दिखा रही हूँ दोस्तों। ये देखिए, आराम से एक ही धार में हमें डालना है और इसे बिल्कुल भी हिलाना नहीं है। चमचे की मदद से इसके ऊपर हमें घी को डालना है। जैसे मैंने घी में डीप फ्राई किया है, आप चाहे तो इसे तेल में भी डीप फ्राई कर सकते हो। और ये देखिए, चाशनी में अच्छे से डुबोने के बाद मैंने इसे सारे मालपुआ को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब एक के ऊपर एक रखकर आप चाहे तो इसके ऊपर बादाम पिस्ता की कतरन भी रख सकते हो। आज की ये शानदार रेसिपी आपको थोड़ी भी पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी ही आसान सी रेसिपी के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। आखिर में मैंने बादाम की कतरन के साथ इसे सजा दिया है। एकदम सिंपल और एकदम ट्रेडिशनल हमारे मालपुआ तैयार है। तो आज की रेसिपी जल्दी से ट्राई करके बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसे बनी है। तो मैं पारुल जल्द मिलूंगी नई रेसिपी के साथ।